आजकल कुछ पुराने सपने आने लगे, उसके साथ बीते हुए कुछ याद हो गए। कभी कभी लगता है वही सच है और जहाँ जाग रहा हूँ वो सपना है। धीरे धीरे सुबह होती जाती है और धीरे धीरे मैं भी भूलता जाता हूँ। पर सुबह एक खालीपन महसूस होता है, लगता है कुछ तो है जो मिला नहीं।
ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਛੱਡ ਕੇ ਬਸ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਹੈ ਚੁਣਿਆ, ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਛੱਡ ਕੇ ਬਸ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਹੈ ਚੁਣਿਆ, ਬਸ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਹੈ ਚੁਣਿਆ। ਲੱਖ ਕੇ ਆ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਹੈ ਅੜਿਆ, ਲੱਖ ਕੇ ਆ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਹੈ ਅੜਿਆ।
और धीरे धीरे सब भूलता जाता हूँ। सुबह से हल्की हल्की बारिश चल रही थी और मुर्गी और रोमांटिक मौसम का मजा ले रही थी। घर पर कोई नहीं था तो मैंने खुद को वीलॉग के हवाले कर दिया। मुझे नहीं लगता मैं आपको कभी डेली व्लॉग्स दे पाऊंगा, क्योंकि डेली व्लॉग्स मेरे बस की बात नहीं है। अगर मैं डेली व्लॉग कर गया तो मैं आपको बड़ा बोर कर दूंगा। जैसे कि ये मेरे घर की बटन है और ये ऐसे करने पे नीला लाइट चालू होता है, फिर ऐसे बंद करने पे लाइट बंद हो जाता है, और यह है फैन की बटन। ये सुनना चाहते हो आप लोग मेरे से? अरे अगर किसी को मेरा एक पुराना वीडियो पता है तो उस आपको इसके बारे में पता होगा। इसकी मेरे घर पे मेरे से बहुत ज़्यादा इज्जत है। एक बार मैंने बचपन में इसको लात मार दिया था, इसका पंख टूट गया था, फिर मुझे भी उतनी गाली पड़ी थी। एक और बात बतानी थी, एक और बात बतानी थी फॉर my daily viewers, एक और बात बतानी थी फॉर my daily viewers, एक, एक और बात बतानी थी फॉर my daily viewers. आप मेरे टट्टी से भी व्लॉग देखते हो ना तो मुझे बड़ा सुकून मिलता है। मैंने आज तक किसी को नहीं कहा, पर तुमको कह रहा हूँ I love you guys. तुम लोग को पता नहीं मैं तुम्हारे लिए क्या क्या कर सकता हूँ। आप बोलो मुझे, बोल, बोलो, आप आज बोल ही दो, बोलो कि इतना बड़ा पहाड़ देखना है, मैं देखूंगा। कहो कि पानी में डूब के नहा ले, मैं नहा लूंगा। अबे तुम लोग सिर्फ बोलो मुझे कि छत पे चढ़ के ऊपर से पत्थर फेंकना, मैं फेंक दूंगा। क्यों Salman? So this is Salman. जैसे कि मेरे दोस्तों तुम लोग को पता है, मैंने तुम्हें अपनी रूम में जगह दी है, मतलब मैंने आपको अपने दिल में जगह दी है, तो मैं आपको कुछ रूम के सीक्रेट भी बताऊंगा। यहाँ पर एक भी आपको फोटोज नहीं दिख रही होंगी, मैं उसके बारे में भी बताऊंगा। तो एक बार क्या हुआ था कि मुझे कुछ दीवार पे टांगना था, और जैसे कि दीवार पे टांगने के लिए उसको खिला टोकना पड़ता है, फिर वहाँ खिला मार के वहाँ पे कुछ लटका जाता है। तो मेरे पास ड्रिलिंग मशीन नहीं थी, तो मैं कहाँ ड्रिलिंग मशीन लाता, तो मैंने ठोक दिया। लेकिन ये आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पे एक गड्ढा पड़ गया था, जो कि घर वालों के आने से पहले मैंने इस तरह गायब कर दिया कि वो दिखता ही नहीं है। अब जो मैं आपको फोटो दिखाने वाला हूँ वो बड़ा ही खतरनाक है। मैं ये मैंने ये मैंने किसी को नहीं दिखा, मेरे दोस्तों को भी नहीं पता होगा, इसे मैं भी नहीं देखना चाहता, तो किसी को मत बताना गाइज। तो ये मेरा फोटो है, एक मिनट, मतलब यहाँ पे मेरा सरनेम लिख के, सरनेम ऐसा एडिट कौन करता है बे, और मेरे को जुड़वा बना दिया और मैं बकवास दिख रहा वो तो और की बात है, लेकिन ये पेड़ वेड़, अब ये बात किसी को मत बताना।
गाड़ी से गिरने के बाद शायद पहली बार मैं सेनोरिटा को बाहर निकाल रहा था।
ज़्यादा खरोच नहीं है, लेकिन यहाँ पर कुछ लगा दिख रहा है, और ये देखो आईने पे स्क्रैच है, उसके अलावा कुछ नहीं।
हल्की बारिश आज भी थी, पर आज मैंने किसी ब्रेकर को साइड से कट नहीं मारा। थोड़े स्मार्ट के चक्कर लगाए और इस जगह बैठा तो अब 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 ये साइड वाले भाई योगासन कर रहे थे। शाम को शहर के सैटरडे बाजार में पहुंचा था और लगभग सारे लोग पैकअप कर रहे थे। हल्की बारिश वहाँ भी चालू थी और नॉर्मली इस टाइम तक दिन भर बढ़ते हुए सब्जियों के दाम कम होने लगते।
सुबह से बारिश चल रही है और खिड़की खोलूँ तो बहुत ठंडी लग रही है। हेलो डियर, तो जहाँ से ये कट हुआ मैं मार्केट गया था, उसके बाद दो तीन दिन तो लगातार बारिश थी। कल कल अठारह तारीख थी और अठारह तारीख को दिन भर बारिश थी, मतलब पतली पतली। मेरे घर के पीछे के सारे गड्ढे भी भर गए। लेकिन एक बात मुझे समझ नहीं आ रही, तो जो कल बारिश थी अठारह तारीख को, तो हमारे डिस्ट्रिक्ट के जो कलेक्टर थे उन्होंने नाइनटीन्थ को स्कूल वालों को छुट्टी दे दी, ये बोल के कि आज बहुत बारिश आने वाली है <laughs> और बच्चों ने छुट्टी ले ली। और मेन बात ये है कि आज तो सूरज निकला है, आज बिल्कुल भी बारिश नहीं है। नए लड़कों के मजे यार, हमारे स्कूल टाइम पे तो ऐसा नहीं होता था। हम सोचते थे कि स्कूल में बाढ़ आ जाए और स्कूल बंद हो जाए, ऐसा कभी नहीं हुआ। सिटी में बाढ़ आती थी फिर भी हमारे टीचर लोग हमें पढ़ाने पहुंच जाते थे।
इन इनके वक्त कोरोना आ गया, छुट्टियां मिली, यार हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है। तो खैर मुझे अभी मार्केट में जाना है, कुछ सामान लेके आना है, तो मैं अभी निकलूंगा। और वैसे एक और बात बतानी थी व्यूअर्स को लेके, मतलब मैं ये बताना चाहता था कि मुझे मेरे उन हज़ार सब्सक्राइबर से कोई मतलब नहीं है, मुझे मतलब है उस उन दस पंद्रह लोगों से जो मेरा ख़राब से भी ख़राब वीडियो देखते हैं। मतलब यार आगे चलकर मैं अच्छा भी बनाऊँ बुरा भी बनाऊँ, लेकिन ये लोग जो देख रहे हैं वो हो सकता है मुझसे रिलेट करते या फिर उनको देखना पसंद है, तो मुझे उन लोगों से मतलब है, मुझे वैसे लोग चाहिए। जैसे अगर दस पंद्रह भी हो तो चलेगा, व्यूज़ ना आए चलेगा, लेकिन वो लोग कंटिन्यू साथ में रहे, बस आप ही के लिए तो बनाना है। मतलब अभी देखो मैं आपके बारे में कुछ नहीं जानता, लेकिन आपको पता है, आप मेरे साथ हैंग आउट करते, आपको पता है कि मैं क्या बकलोली करता रहता हूँ, मेरे दिमाग में क्या, क्योंकि मैं जो लिखता हूँ, जो मेरे वीडियोस में देखता है दिखता है मैं वैसा हूँ। अब हो सकता है कि <laughs> दोस्तों के बीच कुछ ज़्यादा ही बकलोल हो जाता हूँ, लेकिन यार मेरे अंदर जो है, अंदर का पिंट है वही है, आप सबको पता है। सो, अभी तक आप लोग मेरी बकवास सुन रहे हैं, मेरा मतलब उन्हीं लोगों से, मतलब तुम लोग सुन रहे हो तो यार तुम लोग बहुत इम्पोर्टेंट हो मेरे इस जर्नी के लिए, बोल सकते या फिर पता नहीं क्या बोल सकते। और बात तो बात में मैं भूल गया कि मुझे मार्केट भी जाना है, यही होता रहता है ब्रो। एक और बात बतानी थी कि मुझे देखो, मुझे ये एडिट वगैरह करना, वीडियो बनाना, इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। मैं पहले कहानियाँ लिखता था, मतलब हाँ एक और बात बताता हूँ, मैं जब हॉस्टल में था तब हमारे पास एंटरटेनमेंट का कोई साधन नहीं था, तब मैं कहानियाँ कॉमिक्स लिखा करता था। मतलब उसमें ड्राइंग्स बनाना या फिर मतलब ऐसे थोड़ा कॉमिक जैसे बनाकर एक आधी फोटोज वोटोज डालकर उसमें गाने वाने लिखकर हम लोग कुछ लोगों को पढ़ने के लिए देते थे, तो वही अपना एंटरटेनमेंट का सहारा था। तो तब कहानियाँ लिखने का शौक हुआ, फिर लिखते लिखते मैंने डियर डायरी बनाया था, जैसा भी हो उसकी अब बात मत करो, लेकिन तब मुझे लगा कि यार कहानी को लोगों तक पहुंचाने के लिए एक मीडियम था यूट्यूब, और और उसके लिए मुझे वीडियो बनाने मुझे वीडियो बनाने में इंटरेस्ट आने लगा और एडिटिंग में थोड़े थोड़े सीखता गया और अब भी सीख ही रहा हूँ। तो मैंने कोई क्लास नहीं किया है अब तक, इम्प्रूव हो गया हो थोड़ा बहुत, उतने इतना तो मुझे पता है कि मैं थोड़ा थोड़ा इम्प्रूव हो गया हूँ। पहले मैं थोड़ा डरता था कैमरे में ऐसे बात करने के लिए, और आगे और होते जाएंगे और होते जाएंगे, बस इम्प्रूव होते जाना है <laughs> बस। लेकिन जब मैं आलसी हो जाता हूँ तब कुछ कर नहीं पाता, तब मैं बड़ा आलसी हो जाता हूँ।
उसके बाद दादाजी के साथ मार्केट में गया। मैंने हर बार देखा है वो कभी मार्ट में चप्पल लगा कर नहीं आते। बाद का सारा दिन घर पर ही बिताया और अपने फेवरेट क्रिएटर से एक क्लास भी किया। कुछ नई चीज़ें सीखी, शायद धीरे धीरे उन्हें इम्प्लीमेंट भी करूँगा।
जैसे कि आपको पता है कि आज मैं घर पे अकेला हूँ और मैं आज कुछ भी मनमर्जी कर सकता हूँ, तो I thought कि आज कैरियोके गा के देखता हूँ। वैसे मैं बड़ा बेसुरा सिंगर हूँ, लेकिन कोई मुझे कमेंट में मत बताना, मुझे बहुत बुरा लगता है। अबे कर भी दोगे तो क्या फर्क पड़ता है, अबे चैनल मेरा है, मैं कमेंट सेक्शन he of कर दूंगा। So listen music, guess करो, गेस करो कौन सा सॉन्ग है। अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम्। अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम्। अरे कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम्। मेरा हाथ दर्द कर रहा है यार।